हिंदी सिनेमा में कपूर खानदान का इतिहास काफ़ी पुराना है। ब्लैक एंड वाइट से रंगीन पर्दे तक के सफ़र में कपूर खानदान के कलाकारों का बोलबाला रहा है। कपूर खानदान के पहले सुपरस्टार पृथ्वीराज कपूर थे, जिन्हें फिल्म इंडस्ट्री में पापा जी के नाम से जाना जाता था। तीन नवंबर 1906 को पश्चिम पंजाब के लायलपुर, वर्तमान में फैसलाबाद, पाकिस्तान में जन्मे पृथ्वीराज कपूर के जन्मदिवस के मौके पर आज हम आपको उनके जीवन से जुड़ी कुछ बातें बताने जा रहे हैं। पृथ्वीराज कपूर को बचपन से ही एक्टिंग का शौक था और उन्होंने लायलपुर और पेशावर के थिएटरों से अपने अभिनय की शुरुआत की थी। 1928 में पृथ्वीराज कपूर अपनी चाची से आर्थिक मदद लेकर सपनों की नगरी मुंबई आए थे। इसके बाद वह 1928 में ही इंपीरियल कंपनी से जुड़े और दो साल बाद यानी 1930 में बीपी मिश्रा की सिनेमा गर्ल में अभिनय किया। इसके साथ ही वह थिएटर से जुड़े और एंडरसन की थिएटर कंपनी के नाटक शेक्सपियर में भी अभिनय किया। दो साल तक संघर्ष करने के बाद 1931 में उन्हें पहली बोलती फिल्म आलम आरा में सहायक अभिनेता के रूप में काम करने का मौका मिला। 1934 में देवकी बोस की फिल्म सीता की कामयाबी के बाद पृथ्वीराज कपूर अपनी पहचान बनाने में सफल हो गए। पृथ्वीराज कपूर को फिल्मों में काम करने के बाद कामयाबी तो मिलने लगी थी, लेकिन उनका पहला प्यार थिएटर ही था। इसे लगाव के चलते उन्होंने 1944 में पृथ्वी थिएटर की स्थापना की। यह समूह देश भर में घूम घूम कर कला का प्रदर्शन करता था, जिसमें कलाकार, मजदूर, रसोईया, लेखक और टेक्नीशियन को मिलाकर 150 के करीब लोग शामिल थे। वहीं यह देश के कई ऐतिहासिक मौकों का गवाह भी बना। महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पृथ्वी थिएटर में नौजवानों को स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ने के लिए प्रेरित करने को कई नाटकों का मंचन किया गया। थिएटर में जब पृथ्वीराज की दमदार आवाज़ गूंजती तो दर्शक भी मंत्रमुग्ध हो जाते थे। इस थिएटर ने इंडस्ट्री को कई बेहतरीन कलाकार भी दिए हैं। कहा जाता है थिएटर में तीन घंटे का शो खत्म होने के बाद पृथ्वीराज गेट पर झोला लेकर खड़े हो जाते थे, ताकि शो देखकर आ रहे लोग उसमें कुछ पैसे डाल दे। इस पैसे से वह पृथ्वीराज थिएटर में काम करने वाले कर्मचारियों की मदद करते थे। इसके लिए उन्होंने वर्कर फंड बनाया था।
29 मई उन्नीस सौ बहत्तर को पृथ्वीराज कपूर का निधन हो गया, जिसके बाद 1978 में उनके बेटे शशि कपूर और उनकी पत्नी जेनिफर केंडल ने पृथ्वी थिएटर थिएटर ट्रस्ट की स्थापना की। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में भारत सरकार द्वारा पृथ्वीराज कपूर को हिंदी सिनेमा और थिएटर में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए मरणोपरांत दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा पृथ्वीराज कपूर को उन्नीस सौ चौवन और उन्नीस सौ छप्पन में संगीत नाटक अकादमी द्वारा संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। पृथ्वीराज कपूर ने अपने करियर में कई फिल्मों में काम किया, जिनमें आनंद मठ, सिकंदर, छत्रपति शिवाजी सहित हिंदी सिनेमा की सबसे सफलतम फिल्मों में से एक मुगले आजम शामिल है। मुगले आजम में पृथ्वीराज कपूर ने अकबर की भूमिका निभाकर लोगों का दिल जीत लिया। आज की वीडियो में बस इतना ही।